Hello students, this is Raj Yadav and welcome to Chalaak study YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, हम यहाँ पर NCERT सीरीज कवर कर रहे हैं और हम NCERT history class 6 का Chapter 9 यहाँ पर आज पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हम history class 6 का चैप्टर 1 से 8 तक कवर कर चुके हैं और आज हम Chapter 9 यहाँ पर पढ़ेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है व्यापारी राजा और तीर्थयात्री। तो आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बता दूं कि हम सीडीपी का क्लास भी स्टार्ट कर चुके हैं। तो जो स्टूडेंट्स सीडीपी बिल्कुल शुरू से पढ़ना चाहते हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर सीडीपी का वीडियो देख सकते हैं। हम लोगों ने सीडीपी का भी क्लास स्टार्ट कर दिया है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। ठीक है, तो आइए आज की क्लास हम अपना यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। बाजार में घूमती जगनी। जगनी अपने गांव के मेले की आस लगाए बैठी थी। जगनी अपने गांव के मेले की आस लगाए बैठी थी। स्टील के चमकदार बर्तन, रंग बिरंगी प्लास्टिक की बाल्टियां, शोक रंगों के फूल के प्रिंटों वाले कपड़े, चाबी से चलने वाले मज़ेदार खिलौने उसे बहुत अच्छे लगते थे। इन चीज़ों को बेचने वाले दुकानदार बसों और ट्रकों पर आते थे और रात को अपना सामान समेटकर वापस चले जाते थे। जगनी को हैरानी होती थी कि ये लोग हमेशा इस तरह क्यों घूमते रहते हैं। उसकी माँ ने बताया कि वे लोग व्यापारी थे। वे चीज़ों को उन जगहों से खरीदते हैं जहां ये बनाए जाते हैं और फिर मेलों में आकर बेच देते हैं। अब है व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानकारी। तो अध्याय 8 में तुमने उत्तर के काले पॉलिश वाले बर्तनों के बारे में पढ़ा है। ये खूबसूरत बर्तन खासतौर पर इनकी कटोरियां तथा थालियां इस उपमहाद्वीप के अनेक पुरा, पुरा स्थलों से मिले हैं। सवाल उठता है कि इन जगहों पर ये बर्तन कैसे पहुंचे होंगे। ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि जहां ये बनते थे वहां से व्यापारी इन्हें लाकर अलग-अलग जगहों में बेचते थे। दक्षिण भारत सोना, मसाले, खासतौर पर काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, तो एक एक पॉइंट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अपने नोटबुक में नोट करके आपको रखना है कि दक्षिण भारत जो है सोना, मसाले, खास तौर पर काली मिर्च तथा, तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च को रोमन साम्राज्य में काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाया जाता था। तो काली मिर्च को किस नाम से बुलाया जाता था? काले सोने के नाम से। कहाँ पर? रोमन साम्राज्य में। व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और, और सड़कों के रास्ते पहुंचाते थे। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। इससे यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उन दिनों रोम के साथ बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। ठीक है, फिर है व्यापार से जुड़ी एक कविता। तो ये कविता उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप चाहें तो इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं। तो आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर दिया है कि व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते खोज निकाले। क्यों? व्यापार करने के लिए। इनमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते थे, कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। नाविक मानसूनी हवा का फायदा उठाकर अपनी यात्रा जल्द पूरी कर लेते थे। वे अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट से इस उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुंचना चाहते थे तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के साथ चलना पसंद करते थे। इन लंबी यात्राओं के लिए मजबूत जहाज़ों का निर्माण किया जाता था। तो जो दूर दूर के व्यापारी थे, जो यूरोप के व्यापारी थे और दूसरे उपमहाद्वीप के, तो वो जो हैं व्यापार के लिए जगहों को ढूंढते ढूंढते अपने नावों में एक जगह से दूसरी जगह पर सफ़र करते थे। तो वो उसके लिए बहुत ही मजबूत नावों की ज़रूरत पड़ती थी जो कि तूफान और बारिश में भी बचे रहें। तो ऐसे ही करते करते इसी तरह से कुछ दुनिया का नक्शा बनाया गया जगहों को ढूंढ ढूंढ करके। अब है समुद्र तटों से लगे राज्य। इस उपमहाद्वीप के दक्षिण भाग का बड़ा तटीय प्रदेश है। इनमें बहुत से पहाड़, पठार और नदी के मैदान हैं। नदियों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है, यानी कावेरी नदी के किनारे जो मैदान बना वो सबसे उपजाऊ है। मैदानी इलाकों तथा तटीय इलाकों के सरदारों और राजाओं के पास धीरे धीरे काफ़ी संपत्ति और शक्ति हो गई। संगम कविताओं के मुवेंदार की चर्चा मिलती है। संगम कविताओं में एक मुवेंदार नाम की चर्चा मिलती है। यह एक तमिल शब्द है जिसका अर्थ है तीन मुखिया। मुवेंदार शब्द का अर्थ है तीन मुखिया। इसका प्रयोग तीन शासक परिवारों के मुखियाओं के लिए किया गया है। तीन शासक परिवार थे, उनके मुखियाओं के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया गया है? मुवेंदार। ये थे चोल, चेर तथा पांड्य। इन तीनों का नाम आप लोगों ने पहले history में जरूर सुना होगा। तो ये हैं चोल, चेर और पांड्य। इन तीनों के मुखियाओं के लिए मुवेंदार शब्द का प्रयोग किया गया है, जो करीब 2300 साल पहले दक्षिण भारत में काफी शक्तिशाली माने जाते थे। इन तीनों मुखियाओं के अपने दो दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से और दूसरा अंदरूनी हिस्से में था, यानी तीनों के। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक चोलों का पत्तन पुहार या कावेरी पट्टिनम, ठीक है, पहला है कावेरी पट्टिनम और दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरै। तो ये जो कावेरी पट्टिनम और मदुरै जो है वो वो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट थे। ये मुखिया लोगों से नियमित कर के बजाय उपहारों की मांग करते थे। कभी कभी ये सैनिक अभियानों पर भी निकल पड़ते थे और आसपास के इलाकों में शुल्क वसूल वसूल कर लाते थे। इनमें से कुछ धन वे अपने पास रख लेते थे, बाकी अपने समर्थकों, नाते रिश्तेदारों, सिपाहियों तथा कवियों के बीच बांट देते थे। अनेक संगम कवियों ने उन मुखियाओं की प्रशंसा में कविताएं लिखी हैं जो उन्हें कीमती जवाहरात, घोड़े, सोने, हाथी, रथ या सुंदर कपड़े दिया करते थे। इसके लगभग 200 वर्ष बाद पश्चिम भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया।
तो, तो जो चोल, चेर और पांड्य है उनके बाद सात वाहन, उनके 200 वर्ष बाद सात वाहनों का प्रभाव बढ़ गया। सात वाहनों का सबसे प्रमुख राजा था गौतमीपुत्र सातकर्णी। ठीक है, तो ये जो गौतमीपुत्र सातकर्णी है वो सबसे प्रभावशाली राजा था। उसके बारे में हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री द्वारा दान किए गए एक अभिलेख से पता चलता है। उनकी जो माता थी गौतमी बलश्री, ठीक है, वह और अन्य सभी सातवाहन शासक दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। क्या कहे जाते थे वे? दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। जो गौतमी पुत्र सातकर्णी था और उसके अलावा और भी सातवाहन शासक थे वो दक्षिणापथ के स्वामी कहे जाते थे। दक्षिणापथ का शाब्दिक अर्थ दक्ष, दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता होता है। ठीक है, पूरे दक्षिण क्षेत्र के लिए भी यह नाम प्रचलित था। श्री सातकर्णी ने पूर्वी, पश्चिमी तथा दक्षिणी तटों पर अपनी सेनाएं भेजी। अब है रेशम मार्ग की कहानी, जो सिल्क रूट के बारे में हम लोगों ने पहले चैप्टर में पढ़ा था, उसके बारे में दिया है। सिल्क रूट यानी रेशम मार्ग। कीमती चमकीले रंग और चिकनी मुलायम बनावट की वजह से रेशमी कपड़े अधिकांश समाज में बहुमूल्य माने जाते थे। यानी कि जो रेशमी कपड़े थे वो बहुत कीमती होते थे, इसलिए जो है अमीर घरानों के लोग उसका यूज़ किया करते थे। रेशमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल प्रक्रिया है। रेशम के कीड़े से कच्चा रेशम निकालकर सूत कताई होती थी और फिर उससे कपड़ा बुना जाता था। रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले चीन में करीब सात हजार साल पहले हुआ था। तो रेशम बनाने का आविष्कार कहाँ हुआ था? सात हजार साल पहले चीन में हुआ था। इस तकनीक को उन्होंने हजारों सालों तक बाकी दुनिया से छुपाए रखा। चीन से पैदल घोड़ों या ऊँटों पर कुछ लोग दूर दूर की जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेशमी कपड़ा भी ले जाते थे। जो चीन के लोग थे, चीन के रेश, रेशम के व्यापारी थे, तो उन लोगों ने ये रेशम का जो राज है वो पूरी दुनिया से छुपा कर रखा था और वो अपने साथ लंबी दूरी तय करके रेशम बेचने के लिए ले जाते थे। जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग के नाम से प्रसिद्ध हो गया। तो सिल्क रूट क्या है? रेशम मार्ग, यानी कि जिस मार्ग से रेशम के व्यापारी रेशम लेकर के जाते थे उसको सिल्क रूट नाम दे दिया गया। कभी कभी चीन के शासक ईरान और पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजते थे। यहाँ से रेशम के बारे में जानकारी और भी और भी पश्चिम पश्चिम की ओर फैल गई। धीरे धीरे रेशम की जानकारी पश्चिम की ओर फैलने लगी। करीब 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों के बीच रेशम का कपड़ा पहनना एक फैशन बन गया। ठीक है, इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती थी क्योंकि चीन से इसे लाने में दुर्गम पहाड़ी और रेगिस्तानी रास्तों से होकर जाना पड़ता था। यही नहीं, रास्ते के आसपास रहने वाले लोग व्यापारियों से यात्रा शुल्क भी मांगते थे। इस वजह से रेशम की कीमत बहुत बढ़ जाती थी।
इसमें सिल्क रूट तथा उसकी शाखाओं को दिखाया गया है। किसमें? मानचित्र छः में आप देखिएगा, सिल्क रूट यानी कि रेशम मार्ग और उसकी शाखाओं को दिखाया गया है। कुछ शासक इतने इसके बड़े बड़े हिस्सों पर अपना नियंत्रण करना चाहते थे, क्योंकि इस रास्ते पर यात्रा कर रहे व्यापार व्यापारियों से उन्हें कर या शुल्क तथा तोहफों के जरिए लाभ मिलता था। तो जो राजा थे, जो प्रभावशाली लोग थे, वो इस रास्ते पर अपना कब्जा जमाना चाहते थे ताकि सिल्क से होने वाले जो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है उससे कुछ हिस्सा उनको मिल सके। इसके बदले ये शासक इन व्यापारियों को अपने राज्य से गुजरते वक्त लुटेरों के आक्रमणों से सुरक्षा देते थे। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे। करीब 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिमोत्तर भारत पर इनका शासन था। ठीक है, कुषाणों का शासन था। पेशावर और मथुरा इनके दो प्रमुख शक्तिशाली केंद्र थे। तक्षशिला भी इनके ही राज्य का हिस्सा था। इसके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुँचा था, पहुँचता था। इस महाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासकों में कुषाण थे। तो इस जो उपमहाद्वीप है हमारा भारतीय उपमहाद्वीप, यहाँ पर सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाला वाले जो शासक थे वो थे कुषाण। ठीक है, इसको नोट डाउन कीजिएगा। सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले व्यापारी इसका उपयोग करते थे। अब है बौद्ध धर्म का प्रचार। बौद्ध धर्म का प्रचार। कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क था। उसने करीब 1900 साल पहले शासन किया। उसने एक बौद्ध परिषद का गठन किया था। तो बौद्ध परिषद का गठन कुषाणों में कनिष्क जो राजा थे उन्होंने किया था, जिसमें एकत्र होकर विद्वान महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श करते थे। बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित के रचनाकार कवि अश्वघोष कनिष्क के दरबार में रहते थे। तो ये जो कवि अश्वघोष थे, जिन्होंने बुद्ध चरित्र की रचना की थी, वो कनिष्क के दरबार में रहते थे। अश्वघोष तथा अन्य बौद्ध विद्वानों ने अब संस्कृत में लिखना शुरू कर दिया था। इस समय बौद्ध धर्म की एक नई धारा महायान का विकास हुआ। बौद्ध धर्म की एक शाखा महायान का विकास हुआ। इसकी दो मुख्य विशेषताएं थीं। पहले मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। मिसाल के तौर पर उनका निर्वाण प्राप्ति को पीपल के पेड़ की मूर्ति द्वारा दर्शाया जाता था, पर अब शुद्ध बुद्ध की प्रतिमा बनाई जाने लगी। तो जो महायान था तो उसकी एक विशेषता यह थी कि बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से वो दर्शाते थे, ठीक है, मूर्तियों में। यानी कि जैसे कि बुद्ध ने जो निर्वाण प्राप्त किया था उसकी निशानी को दर्शाने के लिए पीपल के पेड़ का चित्र वो दर्शाते थे। लेकिन इसके बाद अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी। इसमें से अधिकांश मथुरा में तो कुछ तक्षशिला में बनाई जाने लगी। तो कहाँ कहाँ बुद्ध की मूर्ति उस समय बनती थी? मथुरा में और तक्षशिला में।
ठीक है, फिर है दूसरा परिवर्तन बोधिसत्व में आस्था को लेकर आया। तो दूसरा पहला परिवर्तन तो ये आया कि मूर्तियां बनाई जाने लगी बुद्ध की, और दूसरा परिवर्तन क्या आया, बोधिसत्व में आस्था को लेकर। बोधिसत्व उन्हें कहते हैं जो ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांतवास करते हुए ध्यान साधना कर सकते थे, लेकिन ऐसा करने के बजाय वे लोगों को शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक परिवेश में ही रहना ठीक समझने लगे। पहले वो ध्यान लगाने के लिए एकांतवास में चले जाया करते थे, लेकिन बाद में वो क्या करने लगे, वो लोगों को उपदेश देने के लिए सांसारिक परिवेश में ही रहने लगे। धीरे धीरे बोधिसत्व की पूजा काफ़ी लोकप्रिय हो गई और पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई। ये जो बौद्ध धर्म है वो पहले पूरे मध्य एशिया और उसके बाद चीन, फिर बाद में कोरिया, जापान आदि तक फैल गई। अब यहाँ पर क्या दिया हुआ, हुआ है इसको भी पढ़ लीजिए। सांची के स्तूप की का एक मूर्ति चित्र। यहाँ इस वृक्ष और उसके नीचे के खाली आसन को देखो। मूर्तिकारों ने यह बताने के लिए खुदाई करके बताने के लिए खुदाई करके यह मूर्ति बनाई कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति इसी वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करते हुए हुई थी। इस देखिए, इसमें पीपल के वृक्ष का ये संकेत दिया गया है। ठीक है, अब आगे दिया गया है, इनमें से कुछ गुफाएं राजा और रानियों के आदेश पर बनाई गई तो कुछ व्यापारियों तथा कृषकों द्वारा। इनमें से ज़्यादातर गुफाएं पश्चिमी घाट के दर्रों के पास बनाई गई। दक्कन के शहरों और तटों तटों के समुद्र समृद्ध बंदरगाहों और इन्हें जोड़ने वाली सड़कों भी सड़कें भी इन्हीं दर्रों से होकर गुजरती थी। ऐसा लगता है कि यात्रा करने वाले व्यापारी इन गुफाओं वाले मठों में विश्राम के लिए रुकते थे। बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड तथा इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैला। ये जो बौद्ध धर्म है वो दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया, उसके अलावा दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैला। अब यहाँ पर दिया हुआ है मथुरा में बनी बुद्ध की एक प्रतिमा का चित्र। ठीक है, ये बाईं ओर जो है मथुरा में बनी बुद्ध की प्रतिमा का एक चित्र दिया गया है और दाईं ओर जो है तक्षशिला में बनी बुद्ध की प्रतिमा का एक चित्र। इन चित्रों को देखकर बताओ कि इनके बीच क्या अंतर और क्या समानताएं हैं। ठीक है, तो आप इनको देख लीजिएगा, इनके बीच क्या अंतर और समानताएं हैं। इसमें एक अंतर ये साफ तौर पर नजर आ रहा है कि इसमें पूरे कपड़े इसमें पहने हुए दिखाई दिखाया गया है बुद्ध को। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं। थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन क्षेत्रों में कहीं अधिक प्रचलित था। तीर्थयात्रियों की जिज्ञासा, उस समय के जो तीर्थयात्री थे उनकी कुछ जिज्ञासाएं थी, उनके मन में कुछ उठने वाले सवाल थे कि व्यापारी काफिलों में व्यापारी काफिलों में तथा जहाज़ों पर दूर दूर जाया करते थे। बहुत से तीर्थयात्री भी उनके साथ यात्रा पर निकल पड़ते थे। अब तीर्थयात्री किसे कहा जाता है? तीर्थयात्री वे स्त्री पुरुष होते हैं जो प्रार्थना के लिए पवित्र स्थानों की यात्रा किया करते थे।
इसी तरह भारत की यात्रा पर आया चीनी बौद्ध तीर्थयात्री फाशियन। ठीक है, जो चीनी यात्री बौद्ध बौद्ध तीर्थयात्री था फाशियन, वो काफ़ी फेमस था। वह करीब 1600 साल पहले आया था। स्वयं सांग 1400 साल पहले भारत आया था। ठीक है, स्वयं सांग ये मेरे ख्याल से जो ह्वेन सांग है, आप लोगों ने नाम सुना होगा, उसके बारे में यहाँ बताया गया है कि स्वयं सांग 1400 साल पहले भारत आया और उसके करीब 50 साल बाद इत्सिंग आया। वे सब बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों और प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए भारत आए थे। इनमें से प्रत्येक तीर्थयात्री ने अपनी यात्रा का वर्णन लिखा। इन्होंने अपनी यात्रा के दौरान आई मुश्किलों के बारे में भी लिखा। इन यात्राओं में कई वर्ष लग जाया करते थे। तो ये जब चीनी जो बौद्ध यात्री थे, है ना, वो जब आते थे तो कई सालों की यात्रा के लिए वो आते थे और अपना साजो सामान लेकर के आते थे, क्योंकि इन यात्राओं में उन्हें कई साले, कई साल लग जाते थे। जिन देशों और मठों को उन्होंने देखा, उनके बारे में उन्होंने लिखा, उन किताबों के बारे में भी उन्होंने लिखा जिन्हें वे अपने साथ ले गए थे। ठीक है, वो यहाँ से कई सारी किताबें, लिखी हुई किताबें ले गए और साथ में अपने कुछ नोट्स बनाकर भी वो ले गए। फाशियन चीन वापस कैसे लौटा? तो फाशियन का चीन वापस लौटने की कहानी यहाँ पर दी गई है। फाशियन ने अपने घर चीन वापसी, चीन वापस लौटने के लिए अपनी यात्रा बंगाल से शुरू की। वह व्यापारियों के एक जहाज पर चढ़ा। मुश्किल से वे दो दिन ही चल पाए थे कि एक समुद्री तूफान में फंस गए। व्यापारी अपने जहाज को डूबने से बचाने के लिए उनमें से अपने माल को फेंककर जहाज को हल्का करने की कोशिश करने लगे। फाशियन ने भी अपने सामान को तो फेंक दिया, पर अपनी उन पांडुलिपि और बुद्ध मूर्तियों को नहीं फेंका जिन्हें उसने अपनी भारत यात्रा के दौरान संकलित की थी। अंततः तेरह दिन बाद आंधी रुकी। उसने समुद्र का वर्णन इस प्रकार किया है। समुद्र असीम है, सूर्य चांद तारों की गति को देखे बिना यह पता लगाना असंभव है कि पूर्व किधर है या पश्चिम किस दिशा में है। अगर बरसात और अंधेरा हो तो जहाज को हवा की रुख में ले जाने के अलावा और कोई चारा नहीं बचता। जावा पहुंचने में उस, उसे नब्बे दिन से भी ज़्यादा लगे। वहां वह पाँच महीनों के लिए रुका। इसके बाद दूसरे व्यापारी जहाज में चढ़कर वह चीन पहुंचा। तो, तो उस समय चीन पहुंचना यानी भारत से चीन पहुंचना इतना ज़्यादा कठिन हुआ करता था। ठीक है, अब है स्वयं सांग भूमार्ग से उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया होकर चीन वापस लौटा। वह भूमार्ग भूमार्ग से लौटा। उसने सोने, चांदी और चंदन की लकड़ी की बनी बुद्ध की मूर्तियां तथा 600 से भी ज़्यादा पांडुलिपियां एकत्र की थी। ठीक है, तो इतनी ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स उसने इकट्ठा कर ली थी। छः छः सौ से भी ज़्यादा पांडुलिपियां एकत्र की थी। इन्हें वह बीस घोड़ों पर लाद कर ले गया। इसमें से पचास पांडुलिपियां उस समय खो गई जब सिंधु नदी पार करते हुए उसकी नाव उलट गई। उसने अपने जीवन का बाकी हिस्सा उसने बची हुई पांडुलिपियों का संस्कृत से चीनी अनुवाद करने में लगा दिया।
नालंदा शिक्षा का एक विशिष्ट केंद्र। उस समय नालंदा जो है शिक्षा का एक विशिष्ट केंद्र हुआ करता था। स्वयं सांग तथा अन्य तीर्थयात्री ने उस समय सबसे प्रसिद्ध बौद्ध विद्या केंद्र नालंदा, जो कि बिहार में है, में अध्ययन किया। उसने नालंदा के बारे में इस प्रकार लिखा है। यहाँ के शिक्षक योग्य तथा बुद्धि में सबसे आगे हैं। बुद्ध के उपदेशों का वह पूरी ईमानदारी से पालन करते हैं। मठ के नियम काफ़ी सख्त हैं, जिन्हें सबको मानना पड़ता है। पूरे दिन वाद विवाद ही चलते रहते हैं, जिससे युवा और वृद्ध दोनों एक दूसरे की मदद करते हैं। विभिन्न शहरों से विद्वान लोग अपनी शंकाएँ दूर करने यहाँ आते हैं। नए आगंतुकों से पहले द्वारपाल ही कठिन प्रश्न पूछते हैं, तो वहाँ घुसने से पहले जो द्वारपाल होते हैं वही कठिन प्रश्न पूछते हैं। उन्हें अंदर जाने की अनुमति तभी मिलती है जब वे द्वारपाल को सही उत्तर दे पाते हैं। दस में से आठ सही उत्तर नहीं दे पाए, दस में से सात आठ सही उत्तर नहीं दे पाते हैं, यानी कि दस लोगों में से सात आठ लोग उस प्रश्नों का सही उत्तर नहीं दे पाते हैं। अब है भक्ति की शुरुआत। इन्हीं दिनों देवी देवता की पूजा का चलन भी शुरू हुआ। बाद में हिंदू धर्म की यह प्रमुख पहचान बन गई। इसमें शिव, विष्णु और दुर्गा जैसी देवी देवता शामिल हैं। इन देवी देवताओं की पूजा भक्ति परंपरा के माध्यम से की जाती थी। भक्ति उस समय काफ़ी लोकप्रिय परंपरा बन गई। किसी देवी देवता के प्रति श्रद्धा को ही भक्ति कहा जाता है। भक्ति का पथ सबके लिए खुला था, चाहे वह धनी हो, गरीब हो, ऊंची जाति या नीची जाति का, स्त्री हो या पुरुष हो। भक्ति मार्ग की चर्चा हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ भगवत गीता में की गई है। भगवत गीता महाभारत का एक हिस्सा है। ठीक है, इसमें भगवान श्री कृष्ण अपने भक्त और मित्र अर्जुन, यानी कि भक्त और मित्र अर्जुन को सभी धर्मों को छोड़कर उनकी शरण में आने का उपदेश देते हैं, क्योंकि केवल कृष्ण ही अर्जुन को सारी बुराइयों से मुक्ति दिला सकते हैं। पूजा का यह रूप धीरे धीरे देश के विभिन्न भागों में फैलने लगा। भक्ति मार्ग अपनाने वाले लोग आडंबर के साथ पूजा पाठ करने के बजाय ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। भक्ति मार्ग अपनाने वालों का यह मानना था कि अगर अपने आराध्य देवी या देवता की सच्चे मन से पूजा की जाए तो वह उसी रूप में दर्शन देंगे जिसमें भक्त उसे देखना चाहते हैं। इसलिए आराध्य देवी देवता मानव के रूप में भी हो सकते हैं या फिर सिंह, पेड़, अन्य किसी भी रूप में हो सकते हैं। जैसे जैसे इस विचार को समाज द्वारा स्वीकृति मिल गई, कलाकार देवी देवताओं को एक से बढ़कर एक खूबसूरत मूर्तियां तैयार करने लगे। तो यहाँ पर एक मूर्ति का चित्र दिया गया है, वराह के रूप में विष्णु। एरण मध्य प्रदेश की यह शानदार मूर्ति विष्णु के वराह रूप की है। पुराणों के अनुसार जल में डूबी पृथ्वी को बचाने के लिए विष्णु ने वराह का रूप धारण किया था। यहाँ पृथ्वी को एक स्त्री के रूप में दर्शाया गया है।
अब है भक्ति। अब भक्ति क्या है? भक्ति भज शब्द से बना है, जिसका अर्थ है विभाजित करना या हिस्सेदारी होता है इसका अर्थ। इसका अर्थ यह है कि भक्ति भगवान और भक्त के बीच परस्पर एक अंतरंग संबंध है। भक्ति भगवत या भगवान के प्रति झुकाव है। भगवत का अर्थ, एक अर्थ यह भी है कि जो अपने ऐश्वर्यता तथा सुख को भक्तों के साथ बांटता है, यानी भक्त या भगवान अपने देवी देवता को भग का हिस्सेदार होता है। एक भक्त द्वारा लिखी गई कविता, तो ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। देवी देवताओं का विशेष सम्मान होता था, इसलिए विशेष जगहों पर ही इनकी मूर्तियों को रखा जाता था। इन स्थानों को ही मंदिर कहते थे। तुम इन मंदिरों के बारे में अध्याय ग्यारह में पढ़ोगी। भक्ति परंपरा ने चित्रकला, शिल्पकला और स्थापत्य कला के माध्यम से अभिव्यक्ति की प्रेरणा दी है। हिंदू, अब हिंदू शब्द क्या है? हिंदू शब्द इन, इंडिया शब्द की तरह ही सिंधु या इंडस से निकला है। यह शब्द अरबों तथा ईरानियों द्वारा उन लोगों के लिए उपयोग किया जाता था जो सिंधु नदी के पूर्व में रहते थे, यानी कि सिंधु नदी के पूर्व में रहने वाले लोगों के लिए हिंदू शब्द का प्रयोग प्रचलित हो गया। यही शब्द उनके धार्मिक विश्वास तथा सांस्कृतिक परंपराओं के लिए भी प्रयुक्त होता था। धीरे धीरे शब्द एक संगठन के रूप में रूपांतरित हो गया और लोगों को हिंदू कहा जाने लगा। अब है अन्यत्र, ठीक है, अन्यत्र यानी भारत से बाहर। करीब 2000 साल पहले पश्चिमी एशिया में ईसाई धर्म का उदय हुआ। ईसा मसीह का जन्म बेथलेहम में हुआ था, जो उस समय रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। ईसा मसीह ने स्वयं को इस संसार का उद्धारक बताया था। उन्होंने दूसरों को प्यार देने और उसी तरह दूसरों पर विश्वास करने का उपदेश दिया, जिस तरह हर व्यक्ति दूसरों से प्यार और विश्वास की उम्मीद करता है। बाइबल में ईसा मसीह के उपदेश की बातें लिखी हैं। यहाँ इसका एक अंश दिया गया है, तो यहाँ पर बाइबल का एक अंश दिया गया है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। ईसा मसीह के उपदेश साधारण लोगों को बहुत पसंद आए और धीरे धीरे पश्चिमी एशिया, अफ्रीका तथा यूरोप में फैल गए। ईसा मसीह की मृत्यु के सौ साल के अंदर ही भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहले ईसाई धर्म प्रचारक पश्चिमी एशिया से ही आए थे। केरल ईसाइयों को सीरियाई ईसाई कहा जाता था। केरल के ईसाइयों को सीरियाई ईसाई कहा जाता था क्योंकि संभवतः वे पश्चिम एशिया से आए थे। वे विश्व के सबसे पुराने ईसाइयों में से थे। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर समाप्त होता है। यहाँ पर कुछ उपयोगी शब्द दिए गए हैं, व्यापारी, मुवेंदार, ठीक है, रास्ता, रेशम, कुषाण, महायान, बोधिसत्व, थेरवाद, तीर्थयात्री, भक्ति। तो इन सभी को आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण तिथियां दी हुई हैं, आइए देख लेते हैं। रेशम बनाने की कला की खोज लगभग सात हज़ार साल पहले, जिसे ची, चीनियों ने जो है छुपा कर रखा था दुनिया से। फिर है चोल, चेर तथा पांड्य लगभग तेईस सौ साल पहले। रोमन साम्राज्य में रेशम की बढ़ती मांग दो हज़ार साल पहले। फिर है कुषाण, कनिष्क लगभग उन्नीस सौ साल पहले। कुषाण और कनिष्क लगभग उन्नीस सौ साल पहले। फाशियन का भारत आगमन सोलह सौ वर्ष पहले।
स्वयं की भारत यात्रा, अप्पार की शिव स्तुति की रचना 1400 साल पहले। तो इन सभी जो है इंपॉर्टेंट डेट्स को आप कहीं नोट करके उसे याद कर लीजिएगा, इन्हीं में से कई सारे प्रश्न बन जाते हैं। तो ठीक है, आज के, आज का चैप्टर हमारा यहाँ समाप्त होता है। तो इसी तरह आप पढ़ते रहिए और अगर आप लोगों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर सेशन पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, इसी के साथ जैसे कि मैंने कहा सीडीपी की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। जो भी स्टूडेंट्स सीडीपी शुरू से पढ़ना चाहते हैं और बहुत डिटेल में पढ़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को देख करके लाभान्वित हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।